अभी तक रूस की सेना सिर्फ यूक्रेन की सेना और उनके घातक हथियारों को टारगेट कर रही थी, लेकिन अब पुतिन ने पूरी की पूरी तस्वीर बदल कर रख दी है।
दरअसल पुतिन ने कुछ ऐसा कर दिया है कि Zelenskyy ने नेटो को धमकी दी है कि अगर बहत्तर घंटे के अंदर नेटो ने हालात नहीं संभाले तो यूक्रेन के साथ पुतिन बहुत बुरा करने जा रहे हैं।
और इस बीच आपको यह भी बता दें कि पुतिन ने एक नया बम भी निकाल दिया है जिसे नेटो अनाज बम कहने लगा है।
Zelenskyy ने दी नाटो को धमकी। पिछले चौबीस घंटे में रूस ने यूक्रेन के कुछ खास इलाकों पर चुन चुन कर हमले किए हैं। दावा किया जा रहा है कि रूसी सेना ने यूक्रेन के बम और बारूद से भरे गोदामों को धमाके के साथ उड़ा दिया है। डिफेंस एक्सपर्ट्स का साफ कहना है कि पुतिन अब यूक्रेन पर दो तरह से हमला करेंगे। एक बम और मिसाइलों से हमला कर रहे हैं और दूसरा अनाज बम से। क्या है पुतिन का ये डबल धमाका हमला, इसकी एक एक रिपोर्ट हम आपको बताएंगे। बम और भूख, पुतिन का डबल अटैक। सत्रह महीने की जंग में लगभग अस्सी लाख करोड़ का नुकसान यूक्रेन उठा चुका है। एक अनुमान के मुताबिक यूक्रेन की चालीस फीसदी से ज्यादा आबादी बहुत ही बुरे हालात में रह रही है। पूर्वी और दक्षिणी यूक्रेन के कम से कम तेरह शहरों में हालात बदतर हो गए हैं, जहां अभी तक यूक्रेनी सेना का एक भी सैनिक नहीं पहुंच पाया है। इधर हर दिन आठ से दस तोप और टैंक के गोले दागने वाला यूक्रेन हथियार और गोला बारूद के मामले में तेजी से कंगाल होता जा रहा है। लिथुआनिया में हुई नाटो की मीटिंग में जो सब्जबाग यूक्रेन को जंग जीतने के लिए नाटो ने दिखाए थे, Zelenskyy के उन हसीन सपनों को पुतिन ने धुआं धुआं कर दिया है। हालात ये हो गए हैं कि Zelenskyy ने साफ कहना शुरू कर दिया है कि अगर नाटो ने बहत्तर घंटे के अंदर हथियारों की सप्लाई तेज नहीं की तो फिर यूक्रेन दो तरफा मारा जाएगा। क्या है Zelenskyy का वो खौफ जिसकी वजह से वो ऐसे दावे कर रहे हैं? हम आपको पूरी डिटेल के साथ आगे बताएंगे।
बहत्तर घंटे में यूक्रेन को बचाओ। पूर्व से दक्षिण तक पिछले चौबीस से छत्तीस घंटे के अंदर रूसी सेनाएं यूक्रेनी सेना पर भारी पड़ती जा रही हैं। हारते और पिटते यूक्रेन की हालत देखकर America, France, Britain, Germany, Poland जैसे नेटो देश भी यूक्रेनी सेना के काउंटर अटैक को लेकर बेहद नाराज होने लगे हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि यूक्रेन अपने युद्ध में नेटो को जानबूझकर इतना ज्यादा फंसा रहा है ताकि नेटो रूस के खिलाफ सीधा युद्ध करने के लिए मजबूर हो जाए। रूस ने जिस तरह से यूक्रेन के खार्किव में ट्रिपल अटैक किए हैं वो हैरान करने वाले हैं। एक लाख सैनिकों के साथ लगभग एक हजार टैंकों से हमला नेटो और यूक्रेन के होश उड़ाने वाला साबित हो रहा है। यहां तक कि यूक्रेन के ओदेसा में रात के वक्त रूस के सबसे भीषण हमले हो रहे हैं। लेकिन Zelenskyy के पास दिक्कत यह है कि उनकी सेना के पास एयर डिफेंस सिस्टम लगभग खत्म होने की कगार पर है। ऐसे में वो करें तो क्या करें? पहले आप ये देख लीजिए कि पुतिन का डबल अटैक क्यों यूक्रेन पर भारी पड़ रहा है। बम और भूख, पुतिन का डबल अटैक। यूक्रेन पर पिछले चौबीस घंटे में पुतिन ने दो तरह के बेहद तेज हमले किए हैं। हम आपको बता दें कि रूस की सेना ओदेसा और खार्किव में अलग अलग टारगेट पर हमला कर रही है। पहले खार्किव के बारे में समझ लीजिए। पुतिन की सेना तीन सौ पचास वर्ग किलोमीटर में फैले खार्किव इलाके पर एक लाख सैनिक, पांच सौ पचपन तोप, तीन सौ सत्तर एम एल आर एस और नौ सौ टैंक से स्टॉर्म जेड हमले शुरू कर दिए हैं। आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि महज अड़तालीस घंटे के अंदर रूस ने खार्किव में दस फीसदी इलाके पर कंट्रोल करने का दावा किया है। वहीं अगर यूक्रेन के ओदेसा की बात करें तो यहां पर पुतिन यूक्रेन को दाने दाने के लिए मोहताज कर रहे हैं। क्राइमिया पुल पर हुए हमले के बाद से रूस की सेना मिसाइल, रॉकेट और तोपखाने से यूक्रेन के अनाज भंडारों को चुन चुन कर निशाना बना रही है। रूस के दावों के मुताबिक उनकी सेना ने ओदेसा के गोदाम में भरा हुआ सत्तर हजार टन अनाज तबाह कर डाला है, जबकि Zelenskyy का दावा है कि रूस ने दस लाख टन अनाज भीषण हमलों में बर्बाद कर दिया है। यहां तक कि रूस ने यूक्रेन का साठ हजार टन अनाज अपने कब्जे में ले लिया है। जेड बम प्लस अनाज बम अटैक।
Цей удар терористів доводить, що їхня мішень не лише Україна і не лише життя наших людей. У портах, які були атаковані, сьогодні зберігалося близько мільйона тонн продовольства. Саме той обсяг, який вже давно мав.
इधर Zelenskyy ने नाटो पर भड़कते हुए साफ कह दिया है कि अगर बहत्तर घंटे में बिगड़े हालातों को नहीं संभाला गया तो फिर कुछ भी हो सकता है।
Сьогодні з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Тематика очевидна – це виконання домовленостей, яких ми досягли на саміті Альянсу у Вільнюсі. Пріоритетні зміни – це якнайшвидший вступ в НАТО, коли
Zelenskyy को डर बैठ चुका है कि काला सागर में रूस के युद्धपोत और लड़ाकू विमान यूक्रेन के अनाज से भरे जहाजों पर हमला कर सकते हैं या फिर यात्रियों से भरे जहाजों को रूस निशाना बना सकता है। रूस ने यूक्रेन के साथ ग्रेन डील यानी अनाज समझौते को तोड़ दिया है, जिसके बाद से साफ हो चुका है कि पुतिन अब यूक्रेन को भूखा मार डालेंगे। अगर यूक्रेन का अनाज पूरी तरह से तबाह हो गया तो फिर यूक्रेन के अंदर Zelenskyy के खिलाफ बगावत शुरू हो जाएगी। डिफेंस एक्सपर्ट्स का साफ कहना है कि यूक्रेनी जनता एक बार को बम के हमले बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन भूख बम उन्हें बेकाबू कर देगा। इसीलिए रूसी सेना डंके की चोट पर कह रही है कि हम यूक्रेन के अनाज भंडारों को तबाह कर रहे हैं। बम और भूख, पुतिन का डबल अटैक।
Кроме того, в районе городов Николаев и Одесса уничтожены хранилища топлива общим объемом около семидесяти тысяч тонн, с которых осуществлялось обеспечение военной техники Вооруженных сил Украины горючим.
यूक्रेनी सेना के जनरल और कमांडर Zelenskyy को लगातार ताजा हालात के बारे में जानकारी दे रहे हैं। बेशक यूक्रेन के पास बेहतरीन खुफिया इनपुट और नेटवर्क मजबूत है, लेकिन पुतिन जैसे लड़ाके के सामने नाटो और यूक्रेन पानी मांग रहे हैं। रूस के स्टॉर्म जेड हमलों को लेकर यूक्रेन में हड़कंप मच गया, क्योंकि पुतिन ने डेढ़ महीने पहले ही कह दिया था कि रूस के सात लाख रिजर्व सैनिक जब यूक्रेन पर चारों तरफ से हमला करेंगे तो यूक्रेन को कोई बचा नहीं पाएगा। रूस ने तो दावा कर दिया है कि उसकी सेना उत्तर पूर्वी खार्किव क्षेत्र के एक महत्वपूर्ण रेलवे जंक्शन कुपियांस्क की दिशा में दो किलोमीटर तक आगे बढ़ गई है। इधर अब रूस ने साफ कर दिया है कि काला सागर में मौजूद यूक्रेन का हर तरह का जहाज रूस के निशाने पर है।
Инфраструктуры и складам боеприпасов Вооруженных сил Украины в районе города Одесса.